उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव को मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। मुलायम सिंह के पुत्र और समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से सम्मान ग्रहण करेंगे। इसके लिए अखिलेश यादव लखनऊ से दिल्ली रवाना हो गए हैं। राष्ट्रपति भवन में आज पद्म पुरस्कारों के सम्मान समारोह का आयोजन किया जा रहा है। यूपी के पूर्व सीएम मुलायम सिंह यादव को मिले पद्म विभूषण सम्मान को ग्रहण करने के लिए अखिलेश यादव दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। अखिलेश यादव के साथ उनकी पत्नी और मैनपुरी से सांसद डिंपल यादव भी मौजूद रहेंगी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मुलायम सिंह यादव को मिला सम्मान उनके बेटे अखिलेश यादव को सौंपेंगी। इस साल गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर पद्म पुरस्कारों की सूची जारी हुई थी, जिसमें 106 लोगों को पद्म पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था। इस लिस्ट में छह पद्म विभूषण, नौ पद्म भूषण और इक्यानवे पद्मश्री शामिल थे। इस बार 19 पुरस्कार विजेता महिलाएँ और सूची में विदेशियों, एनआरआई, ओसीआई की श्रेणी के दो व्यक्ति और सात मरणोपरांत पुरस्कार प्राप्त करने वाले भी शामिल थे। इस साल दिवंगत शपथ संरक्षक मुलायम सिंह यादव, संगीतकार जाकिर हुसैन, दिवंगत दिलीप महालनोबिस, एस एम कृष्णा, श्रीनिवास वर्धन और दिवंगत बालकृष्ण देसी को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। संरक्षक मुलायम सिंह यादव यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री और देश के रक्षा मंत्री रह चुके थे। इस साल अक्टूबर में मुलायम सिंह यादव का निधन हुआ था। लोक कार्यों के लिए उन्हें पद्म विभूषण सम्मान दिया जा रहा है। तो दोस्तों, इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएँ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। नमस्कार, गुरु फतेह, आदाब, नमो बुद्धा।